आज इस वीडियो में आप लोगों को एक पाँच हजार से भी अधिक वर्ष पुराना प्राणायाम की उस विधि का हम पर्दाफाश करेंगे जिसको लोगों ने जाने अनजाने में पढ़ा होगा, सुना होगा, किंतु उस पर विचार नहीं किया होगा या विचार किया होगा तो प्रैक्टिकल अनुभव के अभाव में कमी के कारण समझ नहीं पाए होंगे। मैं हिमालयन योगी एवं मिस्टिक सीर गुरु आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। ये जो पाँच हजार से भी अधिक वर्ष पुराना जो प्राणायाम की योग क्रिया की जो विधि है वो आपको बताई जाएगी, उस पर चर्चा किया जाएगा और उसके रहस्य पर से पर्दाफाश किया जाएगा। यह कह सकते हैं untold story of pranayama that is very old as five thousand above. आपने geeta darshan को पढ़ा होगा, महायोगी Krishna ने उसमें कुछ खास क्रियाओं का वर्णन किया है। एक तो छठे अध्याय में कुछ क्रियाओं का वर्णन है, एक चौथे अध्याय में कुछ क्रियाओं का वर्णन है, एक आठवें अध्याय में क्रियाओं का वर्णन है, माने योग क्रियाओं का। हालांकि भक्ति, भक्ति योग के बारे में कई जगह है, ज्ञान योग के बारे में कई स्थान पर है गीता में, किंतु जो योग क्रियाओं के बारे में है, माने किस तरह से आप उन योग क्रियाओं का अभ्यास करके तत्वदर्शी हो सकते हैं, गहरे ध्यान समाधि में जा सकते हैं या एस्ट्रल जर्नी कर सकते हैं आदि आदि। माने जो Krishna जी की हैसियत थी, क्षमताएं थीं और जिनसे उनको वो क्षमताएं प्राप्त हुई थी, उन्हीं योग विधियों का उन्होंने संक्षेप में सांकेतिक रूप में बताया है। लेकिन अब वैसे गुरु मिलते नहीं उन चीज़ों को प्रैक्टिकल कराने वाले, तो किताबों में ही ज्ञान रह जाता है। गीता बहुत मस्त दर्शन है और हर जो अपने आप को हिंदू मानता है तो निश्चित रूप से उसे खुद गीता का एक अध्याय अथवा दस पंद्रह श्लोक संस्कृत में ना पढ़ सको तो हिंदी में ज़रूर पढ़ना चाहिए और अपने लड़के लड़कियों को पढ़वाना चाहिए। जैसे तुम डांस सिखाने लड़के लड़कियों को भेजते हो, जैसे महंगे महंगे मोबाइल लड़के लड़कियों को दे करके उनकी शौक मौज करवाते हो, कहीं डॉक्टर इंजीनियर बनवाते हो, यदि आपने गीता को पढ़वा दिया, अध्ययन करवा दिया, या अपनी लड़की से कहो गीता सुनाओ बैठ के, हिंदी में तो पढ़ लेगी ना, संस्कृत में नहीं पढ़ पाएगी तो हिंदी का भी उसमें अर्थ होता है। गीता प्रेस की पुस्तक के माध्यम से आप इसको सुन पढ़ समझ सकते हैं। और कुछ चीज़ें समझ में ना आए तो मेरे से उनसे जुड़े हुए सवाल करना, मैं आपके लिए सरल तरीके से उस पर वीडियो बना करके आपके प्रश्नों के आधार पर आप लोगों की सेवा में प्रस्तुत करूंगा समय निकाल के, ठीक है। तो चौथे अध्याय का एक श्लोक है, आप उसको नोट कर सकते हैं, उनतीसवां श्लोक, ठीक है, उनतीस सौ तीस। वहाँ कह रहे हैं कि अपाने जुहति प्राणम प्राणे अपानम तथा परे प्राण अपान गतिरुद्धा प्राणायाम परायण। जो प्राणायाम के भक्त हैं, जो प्राणायाम के अभ्यासी हैं, जो क्रियाओं को सीखना चाहते हैं नए नए तरीके के, तो उनको इस बात पर बड़ा विशेष गौर देना चाहिए कि महायोगी Krishna ने क्या संकेत दिया है। उसी संकेत को मैं अपने अनुभव के आधार पर आपको कुछ समझाने की, बताने की कोशिश करूंगा। तो प्राणे अपाने जुहिति प्राणम, माने अपान को जो जुहिति माने हवन करते हैं, काय में? प्राण में। और फिर प्राणे अपानम तथा परे, और प्राण को अपान में हवन करते हैं, अपान को प्राण में करते हैं, हवन करते हैं। जुहिति का अर्थ यहाँ पर हवन से दिया है। बड़े मज़ेदार विषय है, योग साधकों को बड़ा उपयोगी होगा। ये पहली प्रक्रिया उन्होंने बताई। पहली प्रक्रिया इसमें अपान वायुओं में वो प्राण का हवन करते हैं, नंबर एक प्रोसेस हुआ। दूसरा प्रोसेस कहना है प्राणे अपानम तथा परे। गीता मेरे पास में है, देख के बोल रहा हूँ क्योंकि टेप रिकॉर्डर मुझे नहीं बनना है कि कि मैं कि किसी महात्मा की तरह हजार श्लोक याद कर लिए, दस हजार कर लिए, इससे क्या होगा। आपको तत्वदर्शी होना चाहिए, प्रैक्टिकल जीवन होना चाहिए। कितना आपने याद कर रखा है वो मैटर नहीं करता। ये तो हमारे यंत्र हैं, चिप है, सीडी है, है ना, इन चीज़ों में भी बहुत मेमोरी स्टोर हो जाती है, रिकॉर्ड हो जाती है, तो इससे वो कोई सचेतन नहीं हो जाते हैं, सजीव नहीं हो जाते हैं, जीवन का उल्लास उनको प्राप्त नहीं हो जाता है। वो एकमात्र एक यांत्रिक प्रक्रिया है। मैं आपको अयांत्रिक प्रक्रिया की तरफ नहीं, मैं आपको जीवंत प्रक्रिया से जोड़ना चाहता हूँ, जिससे Krishna जी कहना चाह रहे हैं कि पहली प्रक्रिया की अपान में प्राण को हवन करो और प्राणे अपानम तथा परे, और फिर प्राण में अपान को करो, हवन करो। तो कैसे हवन किया जाता है नहीं पता नहीं। तीसरी एक प्रक्रिया उन्होंने बताई है, प्राण अपान गतिरुद्धा प्राणायाम परायणः, और प्राण अपान की गति को रोक करके जो प्राणायाम परायण है, जो प्राणायाम के भक्त हैं या साधक हैं, ये तीसरी प्रक्रिया है कि प्राण अपान गति को रोक देना। अपरे नियताहार प्राणान प्राण से जो होती, कुछ और हैं जो नियत आहार भोजन को साध करके प्राण को प्राणों में ही हवन करते हैं। सर्वे अप्येते यज्ञ विदो यज्ञ छपति कलमशा। ये ये जो ये जो बताया है ये सभी यज्ञ है और जो हमारे पापों को नष्ट करने वाले हैं। छपति कलमशा है ना, कलमशा पाप को, गंदगी को, जो मन की गंदगी है, भावनात्मक गंदगी है, उसको नष्ट करने वाले हैं। तो ये जो प्रक्रिया है आखिर क्या है? सबसे पहले आपको जानना चाहिए कि प्राण और अपान, देखिए पांच महाप्राण होते हैं। प्राण एक ही है, उसके पांच मोटे मोटे भेद किए हैं, प्राण, अपान, उदान, व्यान, समान। ठीक है, प्राण, अपान, व्यान, उदान, समान, पांचों के कार्य हैं। हालांकि इन पांच के भी पांच और स शव प्राण हैं, लेकिन उन पर आज हम चर्चा नहीं करेंगे, वो और सूक्ष्म है। तो प्राण को प्राण में अगर आपने हवन करना सीख लिया, प्राण को अपान में मिलाने की प्रक्रिया सीख ली है ना, या अपान में प्राण को मिलाने की प्रक्रिया सीख ली, तो आपको योगी बनने से कोई नहीं रोक सकता। योग का अर्थ केवल शरीर की तोड़ मोड़ नहीं है, अपितु शरीर के अंगों को मोड़ने की या तोड़ने मोड़ने की जो प्रक्रिया है वो योग के आसन हो सकते हैं, लेकिन वो योग नहीं हो सकता, उससे कोई योगी नहीं बन सकता है। फिजिकल फिटनेस के लिए वो आसन आवश्यक आवश्यक हो सकते हैं, लेकिन सबके लिए हो सकते हैं कि नहीं, किसको कौन सा आसन फिट हो सकता है या नहीं, या हानिकारक हो सकता है, ये एक विषय जो है समझने का है और विश्लेषण का है, और सामने वाले का शारीरिक क्षमता क्या है, उसको रोग क्या है, उनको ध्यान में रख करके तब आप उसको क्लासिफाइड कर सकते हैं कौन सा आसन लगाना चाहिए कौन सा नहीं। तो जो विषय है अपना कि प्राण को अपान में, अपाने जुहिति प्राणम, अपान में प्राण को मिला देना। अब प्राण का स्थान जो होता है वो केवल फेफड़े तक होता है, जो हमारा हृदय तक जो है प्राण की गति रहती है। उसके जो नीचे है नाभि और हृदय से जो बीच का स्थान है वहाँ समान की एक स्थिति रहती है, समान एक्टिव रहता है, जो हमारे भोजन को, रसों को समान करता है, विभाजित करता है, यथावत करता है स्थिति के अनुसार। ध्यान देना, यह आयुर्वेद शास्त्र के अनुसार बता रहा हूँ। और नाभि से नीचे जितना आपका कार्य है, चाहे वो लैट्रिन करना है और गैस निकालना है या पेशाब करना है या बच्चे पैदा होते समय जो वायु आपको सहारा देती है माता बहनों के लिए वो है, है ना, या फिर जो सेक्स करते समय जो ऊर्जा को, ऊर्जा जिनकी जल्दी छीड़ हो जाती है, क्योंकि हस्तमैथुन करने से, गलत भोजन करने से, गलत विचारों के कारण अपान वायु दूषित हो जाती है, असंतुलित हो जाती है और नाइट फॉल हो जाता है व्यक्ति को, या फिर जल्दी आउट हो जाते हैं वो। तो इन प्राणायाम का अगर अभ्यासी है ठीक से, हालांकि मैं जो हठ योग के माध्यम से काम ऊर्जा पे नियंत्रण करना सिखाता हूँ, वो सब इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड चीज़ें हैं। भोजन को साधना, पानी को साधना, प्राण को साधना, अपान को साधना, तो फिर ऊर्जा भी सध जाएगी, क्योंकि प्राण के कंट्रोल होने से मन भी कंट्रोल होता है। तो यहाँ पर जो अपान का क्षेत्र है, तो अपान में प्राण को कैसे मिलाया जाए और अपान में प्राण को, प्राण में अपान को कैसे मिलाया जाए, फिर इनकी गति को दोनों को रोक देना, तीसरी प्रक्रिया ये है। तो इन तीन प्रक्रियाओं का अभ्यास आपको करना होगा, तभी आप एक अच्छे और सच्चे योगी हो सकते हैं। मज़ा आएगा। ये, ये स्थूल शरीर के अंदर एक सूक्ष्म शरीर होता है जिसको एस्ट्रल बॉडी कहते हैं, समझ रहे हैं। उसके बाद में एक कारण शरीर होता है जिसको कॉजल बॉडी कहते हैं। तो क्या आप जानना नहीं चाहेंगे इस शरीर के अंदर सब कुछ है? आपको बहुत ज़्यादा संसार में घूमने की आवश्यकता नहीं है। आप अपने सूक्ष्म शरीर से भी विचरण कर सकते हैं, जहाँ चाहे वहाँ जा सकते हैं, आप देवलोक तक जा सकते हैं, देवताओं की मीटिंग में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। लोग कहेंगे हो सकता है ये बकवास हो, बकवास वो है उनकी है जो मूर्ख लोग हैं, वो समझते होंगे। अगर ये शरीर दिखता है तो इसके अंदर ना दिखने वाली कोई शक्ति होती है वो, और जैसे ये दिखने वाला मटेरियल वर्ल्ड है, ऐसे एक इनविजिबल वर्ल्ड भी होता है, अदृश्य लोक, अदृश्य जगत होता है। आप उससे तभी कनेक्ट हो सकते हैं जब आप अपने ऊर्जा पे काम करना शुरू करें, जिसको महायोगी Krishna ने प्राण अपान, प्राण का अपान में, अपान का प्राण में, और इनकी गति को रोकने का, रोकने पे आपकी जब कमांड हो जाएगी इनकी गतियों पर, इनका जो प्रेशर है, इनका जो फंक्शन है, तभी आप काम ऊर्जा पे भी विजय प्राप्त कर सकते हैं। जो सोचोगे वही होगा। संसार में आप सफल भी हो सकते हैं, आप अच्छे पहलवान हो सकते हैं, अपना कैरियर भी अच्छा बना सकते हो। ये नहीं है केवल योगी हो, हर आदमी योगी हो सकता है जो मनुष्य शरीर में है। हर चेतना के लिए, ये मनुष्यों के लिए, किसी जाति धर्म के लिए Krishna जी ने बात नहीं कही है। गीता किसी जाति धर्म पर आधारित नहीं है। गीता केवल मनोविज्ञान और आध्यात्मिक और भौतिक जगत पर आधारित है। Thank you so much. फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। ओम शांति, ओम क्रांति।
वीडियो को जनहित में शेयर जरूर करना ताकि समाज में जागरूकता पैदा हो। चैनल को आप सब्सक्राइब करेंगे कि नहीं मुझे नहीं पता, और इसके लिए मैं आपसे निवेदन भी नहीं करूंगा। आपसे निवेदन करूंगा अच्छा ही आगे बढ़ना चाहिए।